दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ उस्काम में लगा तो वैसे ही रग्त में कीचड़ बहुत हो गया मानिंक हो gefड़ गया तो वह जो इंसूलन जाना चाहता है वह नहीं जा सकता जिस इस स्वीड़ से जाना चाहिए नहीं जा सकता है चाहिए कम जाता है या कभी-कभी ऐसा हो जाए कि रख दिऊंग गाड़ तो बैठा हुआ इंसुलिन है जो रक्त में डिटेक्ट हो जाता है जब भी आप चेक कराएंगे न तो ग्लू कोज आ जाता है तो उसी को कहते हैं ब्लड शुगर इतनी बढ़ी होई है अब ध्यान रखिए ब्लड शुगर का चीनी के साथ कोई कनेक्शन नहीं है कॉलेस्ट्र को कम ज्यादा करना तो हमारे हाथ में मैंने बता दिया इतनी सरल क्रिया थोड़ी देर पहले आप कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं डॉक्टर आपको ऐसे बहुत हो यह तो ठीक नहीं होगा जिन्दगी भर इंसुलिन का इंजेक्शन लेना जिन्दगी बर यह टैबलेट अब जिन्दगी बरी खाना है तो तुम किस बीमारी के लिए हो जिन्दगी बर तो खाना खाना पड़ता है जिन्दगी बर तो दारी खायी जाती है सबजी खायी जाती है इंसुलिन थोड़ी खाया जाए इंसुलिन तो है हमारे शरीप में बाहर से फिर क्या करते तो बाहर तो वो ही इंसुलिन बनाएगा जो आपकी पैंक्रियास से निकलना है तो आपको क्या करना है डाइबिटीज के पेशेंट को भी सारी ताकत इस बात पे लगानी है कि उनका रख्त का कॉलेस्ट्रॉल घटे और जैसे जैसे कॉलेस्ट्रॉल घटेगा खून पतला होने लगेगा ये इंसुलिन ही गुलुकोज लेके जाने लगेगा अंदर जो नहीं जा रहा है सिंपल सी बात है तो डाइबिटीज के पेशेंट को भी वही करना है जो हर्ड के पेशेंट को करना है तो हर्ड और डायबेटे इस एक ही सिर्के के दो इससे है इसमें में खून को बतला करना पड़ेगा कॉलेस्टारल कम करना पड़ेगा अच्छा कॉलेस्ट्रोल बढ़ाना पड़ेगा बुला केलोस्ट्रोल कम करना पड़ेगा तो वो सब काम करिए जो आप हर्ड के लिए करते हैं माने हर्ड पेशेंट और डाइबिटिक पेशेंट का एक ही प्रेस्क्रिप्शन है मैंती दाना खाईए आमला खाईए अर्जुन छाल लीजे और यह आपको बता है जितने प्रस्क्रिप्शन थोड़ी देर पहले मैंने काई घी बदल दीजे नमक बदल दीजे तेल बदल दीजे यह सब डाइबिटीज के लिए भी लागू होगे जो हर्ड के लिए लागू हो ठीक है एक दो एक्स्ट्रा चीज बता देता हूं जो हर्ड में काम नहीं आएगी लेकिन डाइबिटीज में ही काम आए अब तक जो कॉमन थी वो मैं बता चुका हूं अब एक्स्ट्रा चीज जो आपको लेनी पड़ेगी डाइबिटीज पेशेंट को वो क्या-क्या है दिन्दी में हम सब कहते हैं जामुन उस जामुन की गुट्लियां मिलती हैं बजार में सूखी गुट्लियां उनका पाउडर बनाना है और वो पाउडर रोज हैं चम्मच खाना है गुन-गुने पानी के साथ यह डाइबिटीज वाले को एक्स्ट्रा करना है जामुन की गुट्लि का पाउडर बजार में मिलता है खुद भी बना लो जामुन जब आती है तो खूब जामुन खालो गुट्लियां सुखालो सुखा के कूट के पाउडर बना लो तो डाइबिटिक पेशेंट को यह एक्स्ट्रा है यह हर्ट के लिए नहीं है स्पूल खाली पेट लेंगे तो बहुत अच्छा उनको ने पानी के साथ लें चलेगा उसके साथ पी ले सकते हैं जामुकी गुटली का पाउडर सबेरे के पानी के साथ लिया जा सकते हैं और ज्यादा शुगर बढ़ी हुई है तो समझ लीजिए कॉलस्ट्रोल और ज्यादा है तो इसको दो बार करेंगे सुबह और शाम को हमेशा खाने के पहले ही लेना है इसको जब पिलेना है तो यह एक एक्स्ट्रा चीज है बाकी मेती दाना आप ले सकते हैं त्रिफला ले सक करेले के बीज का पाउडर करेला है उसके बीज निकालके सुखा लीजे और या तो करेला ही छोटा-छोटा पीस करके सुखा लीजे साल वर वो चलता है उसका पाउडर बनाके तो जामुन की उठली का पाउडर आदा चमच कर दीजे करेले का पाउडर आदा चमच कर दीज क्या होता है करेले के पीश से तर्फ इसको यूज करिए और अब इसमें चाहें तो नीम की निम्बॉली सूखी हुई निम्बॉली बजार में मिलती है उसका भी पाउडर बना लीजे उसको भी आद़ चमच ले लीजे तीनों मिलाकर नेड़ चमच हो गया जामून की गुटली का करेले का और नीम की निम्बॉली का तीनों का पाउडर मिक्स करके डायबिटीज के पेशें हर्ट वाले ये कभी नले ये सिर्फ diabetes वालों के लिए और तीनों mix करके लेंगे तो result बहुत अच्छे अकेला भी लेंगे तो result है ऐसा नहीं है यह जामुन की गुटली का result नहीं है लेकि जामुन की गुटली के साथ करेला भी हो और उसके साथ नीम का निपॉली का भी powder है तो बहुत अक्षे था य। तीन मेंने लगातार फिर फजन ब्रेक फिर फिरीम मैंने लगातार फजन पर्म led जब आपको लगे कि आप सब कुछ नॉखनवल हो गया है तो देरे देरे बंग जो है जो फसके तो घृतली कृतली कर लें कोई diabetic patient है मैंने आप से बोल डिया है कि भगवान का बनाया हुआ कुछ भी मीठा खाइए आदमी का बनाया हुआ हुआ है तो कुछ आदमी का दिमाग भी जादा नहीं लगता ये आदमी खतरनाक है सारी दुनिया में अपना दिमाग जहां लगाता है वही सारी करदकर मिश्री खा लीजे आप जो है विश्री खा सकते हैं देशी खांड खा सकते हैं गुड़ खा सकते हैं शहद भी ले सकते हैं लेखिन चीनी नहीं शुकर भी गाजर पाग बनाए ना गुड में इस तरी आंप ले सकते हैं जाहर पाग बनाना तो फुल में कोई दिक्कत नहीं हलुओ बनाते ना बुडम है कोई दिक्कत बस इतना ही द्यान रखना है शक्कर मनें चीनी शुगर भुड का पाउडर है तो वो तो वो ही है जो भुड है उसमें को यह से मेरा इतना ही कहना है कि आप ये सब मीठी चीजें जो भगवान की बनाई हुई है जरूर लीजे, क्यों लीजे जान लीजे आदमी की बनाई हुई जो मीठी चीजें है उनमें ग्लूकोज है बगवान की बनाई हुई जो मीठी चीजें है वो सब फ्रक्ट्रोज है ये फ्रक्ट्रोज जो है ना इसली डाइजेस्टिबल है डाइविटिक पेशेंट भी उसको हजम कर लेगा तुरण और यह glucose है यह नहीं होता असानी से अभी गुड़ जब select करना है तो आप एक ही उसका quality देखिए कि उसका रंग जितना dark होगा गुड़ उतना ही अच्छा हो जैसे मैं खड़ा हूँ यह podium का कुछ color यह podium के color का गुड़ अगर लाइंगे dark तो डार्क गुड़ जितना होगा quality उतनी अच्छी होगी उसमें chemical उस उतनी कम होगे और गुड़ जितना light color का होगा white color का है yellow color का उतना ही खतरना है क्योंकि वो गुड़ नहीं है वो निर्मा वाशिंग पाउडर है गुड़ बनाने के लिए आप जानते हैं कई किसान हैं जो दूद से उसको साफ करते हैं तो वो गुड़ तो ऐसा हो जाता है डार्क और जो गुड़ को निर्मा वाशिंग पाउडर से साफ किया जाता वो एक तम वाइट होता है एक तम यलो तो आप जबी भी खरीद में जाए तो दुकान वाले को कहें कि मुझे डार्क कलर का ही दो वो कहेंगा बाभुजी अच्छा नहीं है देखने में तो उसने का देखने में खराब है लेकिन खाने में वही अच्छा है तो आप बुड़ वो खा सकते हैं डायबिटीज के पेशन्ट के लिए फिर से रिपीट कर रहा हूं कि जो कुछ आप हर्ट के लिए करते हैं वो प्रेसिंग भी आता है वो जामुन की गुठली से ही बनता है आप उसका भी चाहें तो नाम लिख लिजेंग जाओं जांबोले इसीजियम जांबोले यह होमयोमेट एस वाई जड़ वाई आई ए यू एम एस वाई जड़ वाई आई ए यू एम उदर में कुछ और लिखने वाला है एस वाई जड़ वाई आई ए यू एम सीजियम जांबोले यह एक दवा है इसके आगे लिख लेना बदर टिंचर यह दवा को पानी में मिलाके पीना है जो डाइविटिक है उनके पंद्रे से बीस ड्रॉप चौथाई कप गुनगुना पानी अगर आपको जामुन की गुटली का पाउडर नहीं मिलता है तब यह दवा यूस कर सकते हैं मिल रहा है तो यह दवा मतला यह क्योंकि यह दवा उसी से बनी हुई चौथाई कप गुनगुना पानी मिला दीजे और सबेरे दुपहर शाम खाने के पहले या ब्रेकफास्ट के पहले डिनर लंच के आदा गंटे पहले इसको पीना तो यह डाइविटिस के लिए करना और डाइविटिस के लिए एक दो छुट छुटी बात है और ज़रू ध् हर पेशेंट को ब्रेकफास्ट छोड़ना पड़ेगा डाइविटिस के हर पेशेंट को ब्रेकफास्ट छोड़ना पड़ेगा ब्रेकफास्ट के समय पर लंच करना पड़ेगा हर पेशेंट को यह कंपल सरी है आप अगर 8 बजे ब्रेकफास्ट करते हैं या 9 बजे और शाम को चार से पाँच बज़े के आसपास डिनर करें। हाँ, आठ नो बज़े लंच, चार से पाँच के बीच में डिनर, ये कंपल सरी है, पाँच का ज्यादा से ज्यादा छे हो सकता, छे के आगे ने। हाँ, सुर्यास्त होने के पहले और सुर्यास्त होने के एक घंटे के बाद आपका लंच हो जाना, बीच में भूख लगेगी, तो उसमें आपको कुछ ऐसी चीज़े खानी हैं, जैसे फल आदी में लीजे, मुफली का दाना खा लीजे, चना खा लीजे, हैं, क्या, क्या, मुफली का दाना, एड़ील नहीं, हड़ील बढ़ाता है, मुफली का दाना, एड़ील बढ़ाता है, एड़ील बढ़ाने वाली चीजें तो हैं, वो जिनको मैं बोल चुका हूं, रफाइंड और डबल रफाइंड ड़ाइंड तो मुफली खा ये, चना ख तिल कानल चनाने की बनी हुई कोई चीज खाली जे चने की बनी टिलकी की चीजव दिशीछ उसके साथeren गभाट्यार करूंक भर नोज आ पकत्न पार जो भी दाइमिटिक हैं उन यह तो कंपल्सरी है, बिना इसके आप कोई भी अचीवमेंट नहीं कर सकते डाइबिटी से, अभी जो डाइबिटीक और हर्ड पेशेंट है, उसको 90 परसेंट तो चीजें कॉमन ही है, आपने सुन लिया है, कुछी चीजें हैं जो अनकॉमन है, तो जो अनकॉमन है उनको शाम करें तो चैनल सब्सक्राइब करें, फिल लाइक कमेंट और शेयर करें, और हाँ, हमारा एंड्रोइड एप डाउनलोड करना ना भूलें